ईडी ने बहुचर्चित सृजन घोटाले के मुख्य आरोपित विपिन कुमार उर्फ विपिन कुमार शर्मा को भागलपुर से गिरफ्तार कर मंगलवार को पटना स्थित पीएमएलए कोर्ट में पेश किया। विपिन शर्मा को सृजन घोटाले का मुख्य सूत्रधार माना जाता है। विशेष कोर्ट में पेश होने के बाद इसे जिला एवं सत्र न्यायाधीश सुनील दत्त मिश्र ने न्यायिक हिरासत में भेज दिया। उसे फिलहाल फुलवारी शरीफ जेल में रखा गया है। एक अक्टूबर को फिर से पेशी होगी। विपिन शर्मा पर आरोप है कि करोड़ों के सृजन घोटाले में उसने अधिकारियों और कई प्रमुख नेताओं के साथ पैसे के लेन देन में अहम भूमिका निभाई है। उसके कई सफेद पोशों से अच्छे संबंध भी है। सृजन महिला सहयोग समिति की प्रमुख स्वर्गीय मनोरमा देवी और उनके बेटे अमित कुमार एवं बहू रजनी प्रिया के साथ भी उसकी बेहद निकट संबंध थे। जांच में यह बात सामने आई कि सृजन घोटाले के पैसे में उसने अपनी पत्नी रूबी देवी के नाम पर काफी जमीन जायदाद खरीद लिया है। साथ ही पत्नी को सृजन सहयोग समिति के कोर ग्रुप मेंबर में भी शामिल कर रखा था। इन्हीं कारणों से सीबीआई ने कुछ दिन पहले उनकी पत्नी रूबी देवी को भागलपुर की तिलका मांझी स्थित हनुमान पथ स्थित उनके आवास से गिरफ्तार किया था। कुछ समय पहले ईडी ने सृजन घोटाले के आरोपियों की अवैध संपत्ति भागलपुर, नोएडा समेत अन्य स्थानों पर जब्त की थी। इसमें विपिन कुमार और उनकी पत्नी के नाम से मौजूद संपत्तियां भी शामिल है। अगली बार जब एक अक्टूबर को उनकी पेशी कोर्ट में होगी तो ईडी उसे रिमांड पर लेकर पूछताछ करने से संबंधित अनुरोध कोर्ट से करेगी। ईडी उसे रिमांड पर लेकर कई अहम पहलुओं पर पूछताछ करेगी। इसमें कई बड़े लोगों के नाम सामने आने की संभावना जताई जा रही है। सुल्तानगंज के शाहकुंड के अंचल कार्यालय में पदस्थापित राजस्व कर्मचारी अभिनंदन सिंह को मंगलवार को उसके तिलका मांझी थाना क्षेत्र स्थित जवारीपुर से विजिलेंस की टीम ने एक फरियादी मोहम्मद इकबाल से दाखिल खारिज के नाम पर एक लाख की घूस लेते रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया। गुप्त सूचना पर निगरानी विभाग की टीम ने बड़ी कार्रवाई करते हुए उसके पास से नकदी भी बरामद कर लिए। अभिनंदन सिंह को गिरफ्तार कर विजिलेंस की टीम सुल्तानगंज पहुंची, जहां धावा दल का नेतृत्व कर रहे विजिलेंस के डीएसपी अरुणोदय पांडे ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर मामले की जानकारी दी। जानकारी देते हुए डीएसपी अरुणोदय पांडे ने कहा कि मोहम्मद इकबाल नाम की एक परिवादी ने विजिलेंस अधिकारी को सूचित किया था कि क्षेत्र में दाखिल खारिज को लेकर भ्रष्टाचार का माहौल बना हुआ है। बिना पैसे के लेन देन के कोई भी काम नहीं होता है, जिस पर विजिलेंस की टीम ने संज्ञान लिया। विजिलेंस की टीम ने परिवादी से शिकायत दर्ज कराने को कहा, जिसके बाद सत्यापन में शिकायत सही पाई गई। आरोपी की शिकायत के बाद डीएसपी अरुणोदय के नेतृत्व में ग्यारह सदस्यीय टीम गठित हुई, जिसमें अरुण पासवान, अरुणोदय पांडे, संजय जायसवाल, सहायक पुलिस निरीक्षक ईश्वर प्रसाद, सहायक पुलिस निरीक्षक सुनील कुमार, पुलिस अवर निरीक्षक अविनाश कुमार, संजय चतुर्वेदी, रेकी लाल श्रीवास्तव, राजीव कुमार, शशिकांत मणिकांत आदि शामिल थे। डीएसपी ने बताया कि राज्य में भ्रष्टाचार के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाई जा रही है। उसी के तहत लगातार मुहिम चलाकर भ्रष्टाचारियों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है।
अंचल कार्यालय में दाखिल खारिज को लेकर लगातार ऐसी शिकायतें आ रही हैं, जिस पर विभाग पूरी मुस्तैदी से काम कर रही है। भ्रष्टाचारियों पर विभाग की पैनी नजर है। कोई भी व्यक्ति निगरानी के टोल फ्री नंबर पर अपनी शिकायत दर्ज करा सकता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान निगरानी विभाग के वरीय पदाधिकारी भी उपस्थित थे। नौगछिया थाना के पकड़ा मोड़ के पास एनएच इकतीस पर बस दुर्घटना में आधा दर्जन लोग घायल हो गए। घायलों में रंगरा ओपी क्षेत्र सधुआ निवासी संजय शाह के पुत्र विशाल कुमार, परबत्ता थाना के छर्रा पट्टी निवासी मनोज यादव की पत्नी रंजन देवी, भागलपुर तिलका मांझी निवासी धनुर्धर झा की पत्नी सुगंधा कुमारी है। सभी घायलों को इलाज के लिए पुलिस ने अनुमंडल अस्पताल नौगछिया पहुंचाया। बस कटिहार से भागलपुर जा रही थी। विशाल रंगरा से बस पर जीरो माइल जा रहे थे। रंजन देवी कटिहार से परबत्ता जा रही थी। सुगंधा कटिहार से भागलपुर जा रही थी। घटना के बाद ट्रक ड्राइवर व खलासी फरार हो गए हैं। घटना के बाद पुलिस ने दुर्घटनाग्रस्त बस को एनएच पर से हटा दिया है। भागलपुर के नौगछिया गोपालपुर में रिश्ते को कलंकित कर देने वाले वहसी चाचा को नौगछिया कोर्ट ने आजीवन कारावास और पच्चीस हजार रुपये का आर्थिक दंड दिए जाने की सजा सुनाई है। घटना के बाबत बताया जा रहा है कि 21 मई 2020 को जब घर से बाहर शौच करने जा रही मासूम बच्ची को उसी के चचेरे चाचा ने घर से बाहर अकेले सुनसान जगह में पकड़कर उसके साथ दुष्कर्म किया। रिश्ते को तार तार कर देने वाली यह घटना मीडिया में काफी सुर्खियों में थी। नौगछिया कोर्ट के सेवंथ एडीजे महेश प्रसाद सिंह ने मामले में आरोपी सूरज कुमार को आजीवन कारावास की सजा सुनाई। स्पीडी ट्रायल के तहत चले केस के दौरान मेडिकल सेक्सुअल के तहत जब मासूम का मेडिकल हुआ तो यह प्रमाणित हुआ कि उसके साथ दुष्कर्म हुआ है। जब बच्ची से पूछा गया तो उसने कहा था कि सूरज कुमार ने ही मेरे साथ गलत काम किया है और आठ गवाही के बाद उसे आजीवन कारावास की सजा सुना दी गई। साथ ही सरकार की ओर से पीड़िता के परिवार को पाँच लाख रुपए एवं दुष्कर्मी परिवार की ओर से पच्चीस हजार रुपये पीड़िता परिवार को दिए जाने की बात कही गई। नौगछिया कोर्ट के लोक अभियोजक नरेश प्रसाद राम ने कोर्ट के द्वारा दिए गए फैसले की जानकारी दी। जगदीशपुर में कुल मतदान केंद्रों की संख्या 2008 और भवनों की संख्या 116 है। साथ ही सहायक मतदान केंद्र की संख्या उनतीस है और चलंत मतदान केंद्रों की संख्या तीन है। संवेदनशील मतदान केंद्र बिरासी है और अति संवेदनशील मतदान केंद्र 126 है। इसको लेकर जिलाधिकारी भागलपुर ने कहा कि मतदान के लिए हम सभी पूर्ण रूपेण तैयार हैं, सारी तैयारियां कर ली गई है। उनतीस सितंबर को सुबह सात बजे पूर्वाह्न से पाँच बजे अपराह्न तक वोटिंग का कार्यक्रम चलेगा। सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। साथ ही बूथ पर सारी जो भी सुविधाओं की जरूरत पड़ती है वहां के पदाधिकारियों को दे दी गई है। पंचायत चुनाव के दूसरे चरण में जिला निर्वाचन की टीम मुस्तैदी से कार्य करते दिख रही है। बात भागलपुर की करें तो जगदीशपुर प्रखंड में उनतीस सितंबर को पंचायत चुनाव का मतदान है। इस बाबत भागलपुर जिले के जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन, एसपी निताशा गुड़िया समेत तमाम अधिकारी मतदान कर्मियों को चुनाव संपन्न कराने की टिप्स देते दिखे। डीएम सुब्रत कुमार सेन द्वारा जगदीशपुर के लोकनाथ स्कूल में पीठासीन पदाधिकारी, सेक्टर मजिस्ट्रेट, पुलिस दस्ता को संबोधित किया गया। शांतिपूर्ण मतदान हो और सही तरीके से हो, उस बाबत भागलपुर डीएम ने एक वीडियो बनाकर मतदान कर्मियों के बीच भेजा है।
नौगछिया के तिनटंगा दियारा में एक बार फिर से कटाव शुरू हो गया है। जैसे जैसे गंगा नदी का जलस्तर नीचे हो रहा है, वैसे वैसे तिनटंगा दियारा स्थित ज्ञानीदास टोला में कटाव की रफ्तार तेज हो रही है। बीते दो दिनों से लगातार कटाव हो रही है। ज्ञानीदास टोला के लगभग दो दर्जन गाँव गंगा में समा गए। कुछ दिन पूर्व दियारा वासियों ने जिला के प्रभारी मंत्री रामसूरत राय से गुहार लगाई थी। लोगों की मांग पर पंद्रह दिन पूर्व मंत्री रामसूरत राय ने तिनटंगा दियारा स्थित कटाव स्थल का जायजा भी लिया था, जिसमें सभी को आश्वासन दिया गया था, लेकिन अब तक कोई मदद नहीं मिल पाई। ग्रामीणों का कहना है कि आखिर हम जाएँ तो कहाँ जाएँ। सुल्तानगंज पुलिस रात्रि गश्ती या गतिविधि के नाम पर चाहे लाख भ्रमणशील हो, लेकिन अपराधी और अपराधी गतिविधि के लोग क्षेत्र में खुलेआम घूम रहे हैं। इसकी ताजा बानगी एक सीसीटीवी फुटेज में सामने आई, जिसमें एक मोहल्ले का युवक हथियार लहराता हुआ कुछ युवकों के साथ मारपीट कर रहा है। वायरल वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि बीच में महिलाएँ युवकों को बचाने की कोशिश कर रही है, लेकिन एक व्यक्ति हाथ में तमंचा लेकर लगातार डराने धमकाने की कोशिश कर रहा है। ग्रामीणों ने बताया कि कई दिनों से देर रात इस तरह की घटनाएँ गली में होती है, जिससे घर में भी लोग अपने आप को महफूज नहीं पा रहे हैं। आलम यह है कि बाहरी गतिविधि को देखने के लिए लोगों को अपने घर पर तीसरी आँख से निगरानी करनी पड़ रही है। इस तीसरी आँख ने इस सारे वाक्यों को अपने में कैद किया। हथियार लहरा रहा जिस युवक को डराया धमकाया जा रहा है, उसके भाई की हत्या कुछ दिन पूर्व खगड़िया में हो गई थी। जाहिर है किसी आपराधिक घटना को कभी भी ऐसे लोग अंजाम दे सकते हैं। रात्रि पुलिस गश्ती को ठेंगा दिखाकर आपराधिक तत्व गली मोहल्ले की ओर अपना रुख कर रहे हैं और वहीं पर आपराधिक घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। Viral CCTV footage Sultanganj ward संख्या तेरह के गली नंबर पाँच का है, जहां पूर्व में भी इस तरह की घटनाएँ घटित हो चुकी है। बावजूद इसके पुलिस की लचर व्यवस्था से आपराधिक तत्व और मजबूत हो रहे हैं। हालाँकि स्थानीय थाना इस पूरे मामले से अनभिज्ञ है और बड़ी बात यह है कि क्षेत्र में आपराधिक तत्व हथियार के बल पर आपराधिक घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं और सुल्तानगंज पुलिस इस पूरे मामले में अभी तक अनभिज्ञ है। मुंगेर से मिर्जा चौकी तक बनने वाले फोर लेन ग्रीन कॉरिडोर प्रस्तावित सड़क के लिए अधिग्रहित की जाने वाली जमीन का कम मुआवजा मिलने से पीरपैंती के किसानों में असंतोष है। किसान उचित मुआवजा की मांग लगातार कर रहे हैं। किसानों का कहना है कि उन्हें जो दर दिया जा रहा है वो बाजार भाव से बहुत कम आकलन किया गया है। इसी कड़ी में पीरपैंती प्रखंड के लक्ष्मीपुर में किसानों की महत्वपूर्ण बैठक सोमवार को आयोजित की गई व अगली रणनीति पर गहन विचार विमर्श किया गया। वहीं इस दरमियान पहुँचे क्षेत्रीय विधायक इंजीनियर ललन कुमार को किसानों ने अपनी समस्याओं से रूबरू करवाया। विधायक ने किसानों की समस्याओं को ध्यानपूर्वक सुना व संबंधित उच्चाधिकारियों से शीघ्र मिल समाधान कराने का आश्वासन देने के साथ ही किसानों की समस्या समाधान नहीं होने पर विधानसभा में सवाल उठाकर उचित मुआवजा दिलाने का भरोसा दिलाया। बैठक में गजेंद्र पांडे, राजबली पांडे, संतोष पांडे, विपिन बिहारी पांडे, मोहम्मद हकीम, अमित पांडे, राकेश पांडे, भरत यादव, व्यास पांडे आदि किसान उपस्थित थे।
और चूँकि हम भी एक आध महीने से व्यस्त थे लेकिन किसानों का डिमांड पूरी तरह से जायज़ है और हम समझते हैं कि यह बहुत बड़ी समस्या नहीं है, प्रशासनिक स्तर से इसको हल किया जा सकता है। अब जैसे अमूमन दो समस्या है। सबसे बड़ी समस्या है कि जो एनएच से लगा हुआ ज़मीन है, कुछ जो जा रहा है इसमें, हमको लगता है कि एन एच से उसको फोर लेन को अलाइनमेंट शायद वहाँ पर होगा, तो वो ऑटोमेटिक कमर्शियल में उसको आना चाहिए, लेकिन उसको भी कमर्शियल में लोग कंसीडर नहीं कर रहे हैं। एक तो विरोध किसानों के यहाँ है, दूसरा क्या है कि बहुत पुराना खतियान को देख करके नोटिस किया जा रहा है। इस बीच में कितने ज़मीन ट्रांसफ़र हुए, बिक गए, ज़मीन के नए लैंड ऑनर हो गए, तो इसमें क्या करना चाहिए कि प्रशासन को कि रजिस्टर्ड टू देख करके किसानों को मुआवजा देना चाहिए, उसके लिए नोटिस करना चाहिए। मुख्य समस्या यही है कि एक तो।
नाथनगर स्थित महाशय ड्योढ़ी मंदिर परिसर में मां देवी दुर्गा की पूजा अर्चना की शुरुआत बुधवार को मंदिर परिसर से बोधन घट निकालकर शुरू हो जाएगी। यह बोधन घट बंगाली टोला होते हुए गंगा घाट तक जाएगी। मैया के भक्त ढोल ढाक की धुन पर नाचते थिरकते बोधन घट लेकर वापस मंदिर परिसर पहुंचेंगे। आपको बता दें, इस मंदिर परिसर में बांग्ला रीति रिवाज से माँ दुर्गा की पूजा अर्चना की जाती है। वहीं माँ देवी दुर्गा के आवाहन हेतु जितिया पर्व के साथ बोधन घट का आयोजन होता है। वहीं इस बोधन घट में गंगा घाट से जल भरकर मंदिर में सत्रह दिनों तक स्थापित कर विधिवत पूजा अर्चना की जाती है। बोधन घट के पूजा के बाद कौड़ी लुटाने की परंपरा है, जिसे धन कुबेर का द्योतक माना जाता है। इसे पाने वाले अपने आप को काफी भाग्यशाली महसूस करते हैं और महिलाएं इस कौड़ी को सिंदूर की किया में सजाकर रखती है। वहीं सरकार द्वारा जारी कोविड 19 के दिशा निर्देश का पालन करते हुए इस बार मंदिर में प्रतिमा की स्थापना नहीं की गई है। माता की पूजा आराधना विधिवत की जाएगी।
रीति रिवाज यहाँ का नियम कानून बहुत ही माने इसी के नियम कानून के द्वारा जो है पूरे भागलपुर के पूजा को जो है संगठित किया जाता है कि यहाँ का जो नियम कानून रखा जाता है, ठीक उसी नियम कानून को जो है चारों तरफ जो है मानने का प्रयास किया जाता है। इस बार का पूजा जो है आपका कल से जो है प्रारंभ हो जाएगा। यहाँ बताया जाता है जितिया के डलिया खुलने का जिस दिन होता है, ठीक डलिया खुलता है और उसी टाइम में जो है हमारे यहाँ बोधन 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 का मतलब ये होता है माँ देवी दुर्गा का आह्वान। माँ आ रही है इसी के खुशी में कि माँ का जो है हम लोग जो आह्वान करने के लिए माँ गंगा के पास जाते हैं और वहाँ से जल को ला करके हम जो है उसको जो है द्वार पूजा करते हैं। बजाते भगवान का जो है मंदिर है वहाँ पे द्वार पूजा किया जाता है और उसी कलश को आज के दिन से मतलब कि जो यहाँ से जो हम कलश लेकर के जो पहुँचते हैं, कल जो कलश जाएगा आपका जाकर बोधन घाट, वो जो है वही कलश जो है स्थापित हो जाएगा और सत्रह दिनों तक इस कलश के पूजा के बिना माँ देवी दुर्गा का पूजा नहीं होता है। ये कलश पूजा होगा, उसके बाद देवी का पूजा होता है और इसी कलश के पास जो है ये जो दिया जलना शुरू होगा वो नॉन स्टॉप ये दिया जो है लगातार ये जलता रह जाएगा, सत्रह दिनों तक ये चलेगा।